ज़िंदगी में कुछ पाना हो तो खुद पर एतबार रखना, सोच पक्की और कदमों में रफ्तार रखना। सफलता मिल जाएगी एक दिन निश्चित ही तुम्हें, बस खुद को आगे बढ़ने के लिए तैयार रखना। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 26 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs वीडियोस मिलती रहे। यदि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें सभी दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों आज से आपको वीडियो के लास्ट में दो अठारह कुछ इंपॉर्टेंट current affairs का रिवीजन करूंगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखते रहें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत के सबसे लंबी रेल सह सड़क पुल बोगीबील पुल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? दोस्तों ये किया गया असम में, यानी कि इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि 25 दिसंबर दो हज़ार अठारह को असम में भारत के सबसे लंबे रेल सह सड़क पुल बोगीबील पुल का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि यह पुल असम में डिब्रूगढ़ शहर से 17 किलोमीटर नीचे की ओर स्थित है। आपको बता दें दोस्तों कि यह ब्रह्मपुत्र नदी पर है और यह असम के डिब्रूगढ़ शहर को धेमाजी से जोड़ेगा, ठीक है। डिब्रू डिब्रूगढ़ सिटी को धेमाजी से जोड़ेगा, ठीक है, और यह ब्रह्मपुत्र नदी पर है। दोस्तों इस पुल से सेना को तेजी से आवाजाही करने और अरुणाचल प्रदेश को आपूर्ति करने की सुविधा भी मिलेगी, ठीक है। तो याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का सबसे लंबा रेल सह सड़क पुल बोगीबील पुल का उद्घाटन किया गया असम राज्य में, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पर है। ये आप नदी भी जरूर याद रखिएगा, ठीक है। दोस्तों असम के कैपिटल क्या है? दिसपुर है। असम के वर्तमान गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी हैं। सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है। तो इतने पॉइंट आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए फटाफट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हर वर्ष सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? हर वर्ष सुशासन दिवस ये मनाया जाता है दोस्तों प्रतिवर्ष 25 दिसंबर को, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। आपको बता दें कि प्रतिवर्ष पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर सुशासन दिवस मनाया जाता है और भारत सरकार द्वारा दोस्तों इसे 2014 में सुशासन दिवस की स्थापना की गई थी, तब से मनाया जा रहा है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है, सुशासन दिवस क्या है? तो आपको बता दें कि पारदर्शी और जवाबदेह प्रशासन प्रदान करने के लिए सरकार की प्रतिबद्धता से लोगों को अवगत कराना, ठीक है। तो ट्रांसपेरेंसी और जवाबदेह प्रशासन प्रदान करने के लिए हर वर्ष सुशासन दिवस गुड गवर्नेंस डे प्रतिवर्ष पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर सुशासन दिवस मनाया जाता है 25 दिसंबर को, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के स्मारक सदैव अटल का उद्घाटन कहाँ किया गया? दोस्तों सदैव अटल का ये उद्घाटन किया गया है दिल्ली में, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों 25 दिसंबर को दिल्ली में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी स्मारक सदैव अटल का उद्घाटन किया गया है। और दोस्तों आपको बता दें कि लंबी बीमारी के बाद 16 अगस्त दो हज़ार अठारह को उनका निधन हो गया था। दोस्तों आपको बता दें कि इस स्मारक परियोजना को अटल स्मृति न्यास सोसाइटी द्वारा वित्त पोषित किया गया।
दोस्तों, सदैव अटल स्मारक का प्रबंधन लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन की अध्यक्षता वाले न्यास द्वारा किया जाएगा। ठीक है? तो पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के स्मारक सदैव अटल का उद्घाटन कहाँ किया गया? ये किया गया है दिल्ली में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आए, हेल्पफुल रहे तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर किया करें। दोस्तों, इस वीडियो को टारगेट लाइक से बीस हज़ार, तो आई होप आप लोग टारगेट पूरा करेंगे। आपका प्यार विश्वास दिखना चाहिए, फटाफट वीडियो लाइक कर दें। दोस्तों, भारतीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ छठा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो भारतीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ छठा संस्करण आयोजित किया जाएगा पंजाब में। ठीक है दोस्तों, एक सौ छठा भारतीय विज्ञान कांग्रेस तीन जनवरी दो हज़ार उन्नीस को पंजाब की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में आयोजित किया जाएगा। कहाँ पे? लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में। और दोस्तों, यह चार दिवसीय जो कार्यक्रम, इसका विषय क्या है? थीम है दोस्तों future India science and technology. इसका थीम याद रखिएगा, future India science and technology. और इसका, इस आयोजन का उद्देश्य क्या है? नवाचारों और शोधों पर चर्चा करने के लिए दुनिया भर से विज्ञान बिरादरी को एक साथ लाना है। ठीक है, और यह भारतीय विज्ञान कांग्रेस एसोसिएशन द्वारा आयोजित किया जाता है। देखिए दोस्तों, जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ पाँचवां संस्करण थे, कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था मणिपुर में, ठीक है, इम्फाल में मणिपुर यूनिवर्सिटी में। ठीक है, इम्फाल में मणिपुर यूनिवर्सिटी में। दोस्तों, जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था, पहली बार कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ चौदह में कोलकाता में। ठीक है, पश्चिम बंगाल कैपिटल कोलकाता में आयोजित किया गया था। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। और लास्ट ईयर का मैंने आपको बताया कि इम्फाल में मणिपुर यूनिवर्सिटी में आयोजित किया गया था, जनवरी फर्स्ट वीक में हर साल होता है ये। तो ये याद रखिएगा, दो हज़ार उन्नीस का एक सौ छठा संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पंजाब की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। किस देश ने अपना पहला मैसेजिंग ऐप बिज वर्ड लॉन्च किया है? तो ये किया दोस्तों तुर्कमेनिस्तान ने, यानी कि इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, तुर्कमेनिस्तान ने चौबीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को अपनी पहली मैसेजिंग ऐप लॉन्च की है। इस मैसेजिंग ऐप का नाम क्या है? बिज बोर्ड। ठीक है, बिज बोर्ड इसका नाम है। और यह ऐप दोस्तों संदेशों, फाइलों, फोटो और वीडियो को आदान प्रदान की अनुमति देगा। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, तुर्कमेनिस्तान। फिर अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अपने राज्य से बाहर के लिए व्यापार प्रतिनिधि की नियुक्त करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो ये दोस्तों बन गया है महाराष्ट्र। ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, महाराष्ट्र जो है राज्य से बाहर के लिए व्यापार प्रतिनिधियों की नियुक्ति करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। ठीक है, और ये दोस्तों आपको बता दें, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, असम और तमिलनाडु में ये तैनात किया गया है। देखिए दोस्तों, जो महाराष्ट्र राज्य कृषि विपणन बोर्ड है, इन्होंने जो है वस्तुओं में व्यापार को बढ़ावा देने के लिए छह व्यापार प्रतिनिधियों की नियुक्ति भी की है। ठीक है, तो कौन सा राज्य अपने राज्य से बाहर के लिए व्यापार प्रतिनिधि नियुक्त करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? बन गया महाराष्ट्र। फिर अगला क्वेश्चन है, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के सम्मान में कितने रुपए मूल्य का एक स्मारक सिक्का 24 दिसंबर दो अठारह को लॉन्च किया गया है? ये किया गया दोस्तों सौ रुपये, ठीक है, हंड्रेड। देखिए दोस्तों, आपको बता दें सौ रुपये मूल्य का एक स्मारक सिक्का लॉन्च किया गया है। इस सिक्के पर जो है आगे की तरफ भारत का प्रतीक चिन्ह है और इस सिक्के में पीछे की तरफ अटल बिहारी वाजपेयी का चित्र है। आपको बता दें दोस्तों कि वाजपेयी जी के चित्र के नीचे 1924 और इसमें जो है 2018 अंकित है, जो क्रमशः उनके जन्म और उनके निधन का वर्ष को दर्शाते हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी हंड्रेड। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने कुंभ मेला दो हज़ार उन्नीस के लिए एक विशेष रुपये कार्ड लॉन्च किया है? ठीक है दोस्तों, पी एन बी ने, ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक ने। ठीक है दोस्तों, पंजाब नेशनल बैंक ने कुंभ मेला दो हज़ार उन्नीस के लिए एक विशेष कार्ड कार्ड लॉन्च किया है। बैंक ने दोस्तों कुंभ मेले 2019 में डिजिटलीकरण के लिए एक मॉडल बनाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के साथ भागीदारी की है। ठीक है, तो याद रखिएगा, किस बैंक ने कुंभ मेला 2019 के लिए एक विशेष रुपये कार्ड लॉन्च किया किया है पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक। फिर अगला क्वेश्चन है, दिसंबर दो हज़ार अठारह की फीफा रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो इसमें शीर्ष पर रहा दोस्तों बेल्जियम, ठीक है, टॉप पर बेल्जियम, ठीक है, फीफा रैंकिंग में बेल्जियम शीर्ष पर रहा। और दोस्तों आपको बता दें कि फीफा की गणना में बेल्जियम के सत्रह सौ सत्ताईस अंक है और फ्रांस के जो सत्रह सत्रह सौ छब्बीस अंक है वो फ्रांस इसमें सेकंड नंबर पर है, ठीक है, दूसरे स्थान पर फ्रांस है। फ्रांस के बाद दोस्तों ब्राज़ील, क्रोएशिया और इंग्लैंड का स्थान है। तो इसको आप याद रखना, दिसंबर दो अठारह में फीफा रैंकिंग में टॉप नंबर वन पर कौन है? बेल्जियम है। फीफा की बात करें तो फीफा फुल फॉर्म क्या है? Federation international de football association. स्थापना हुई थी फीफा की 1904 में। फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? फीफा का हेडक्वार्टर है दोस्तों इसमें ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, ठीक है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है फीफा के? गियानी इन्फेंटिनो है, ठीक है। और दोस्तों जो फीफा वर्ल्ड कप दो अठारह हुआ था उसकी विजेता कौन थी? फीफा वर्ल्ड कप दो अठारह की विजेता फ्रांस थी, क्रोएशिया को हराकर जीता था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। तो फीफा रैंकिंग में कौन सा देश टॉप पर है, शीर्ष पर है? बेल्जियम है। सेकंड नंबर पर फ्रांस, ये आप फैक्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के सदस्य के रूप में शामिल हुई हैं? दोस्तों भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के सदस्य के रूप में शामिल हुई संगीता वर्मा, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये एक पूर्व भारतीय आर्थिक सेवा के अधिकारी हैं, ठीक है, पूर्व भारतीय आर्थिक सेवा अधिकारी हैं और उन्हें पाँच वर्ष की अवधि के लिए नियुक्त किया गया है, ठीक है। और दोस्तों जो बात करें अगर भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो वर्तमान चेयरमैन है अशोक कुमार गुप्ता, वर्तमान में चेयरमैन है, ठीक है। और इस आयोग की स्थापना 2003 में पूर्ववर्ती एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार आयोग की जगह लेने के लिए की गई थी। तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के सदस्य के रूप में मेंबर के रूप में कौन शामिल है? संगीता वर्मा, ऑप्शन बी। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, पीवी भारती को किस बैंक की प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो किया गया दोस्तों कॉर्पोरेशन बैंक, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
ठीक है, देखिए दोस्तों पीवी भारती को चौबीस दिसंबर दो अठारह को कॉरपोरेशन बैंक की प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। वह वर्तमान में केनरा बैंक की कार्यकारी निदेशक हैं। ठीक है, तो आप या, याद रखिएगा, इनकी सेवानिवृत्ति की तिथि हो जाएगी 2020 तक ये रहेंगी। ठीक है, कॉरपोरेशन बैंक का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसको नियुक्त किया गया? पीवी भारती को। चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, किसने 2018 के लिए drivers driver of the year पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है दोस्तों लुइस हैमिल्टन ने, यानी कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, लुइस हैमिल्टन ने drivers driver of the year पुरस्कार जीता है और पहली बार पुरस्कार के विजेता को चुनने के लिए मतदान किया गया था। देखिए दोस्तों पांचवें विश्व ड्राइवर चैंपियनशिप का दावा करने के बाद उन्होंने पुरस्कार जीता है। ठीक है, लुइस हैमिल्टन दोस्तों पांचवें विश्व खिताब हासिल करने वाले इतिहास में तीसरे व्यक्ति हैं। और आपको बता दें कि मैक्स वेरस्टैपेन को दूसरे स्थान पर रखा गया और फर्नांडो अलोंसो को तीसरे स्थान पर रखा गया। ठीक है, तो drivers driver of the year पुरस्कार दो अठारह किसने जीता? Lewis Hamilton. अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड दो अठारह का खिताब विजेता कौन बना? तो ये बने Shri Saini, option D correct था। अब देख अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है। हमारा आज का क्वेश्चन है, कौन साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई बन गई हैं? तो यदि आप कल के करंट अफेयर्स वीडियोस देखेंगे दोस्तों आपको आंसर पता होगा, यदि नहीं पता जस्ट यहाँ पे प्ले होगी जरूर देख लें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर लिखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे और डिटेल के साथ लिखेंगे। ठीक, अब दोस्तों मैं आपको कुछ करंट अफेयर्स दो अठारह की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का फटाफट रिवीजन करा देते हूँ, तो आप बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है, किसे ट्राइब्स इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों ट्राइब्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है पाँच बार की विश्व चैंपियन मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम को नियुक्त किया गया है। ठीक है, एमसी मैरी कॉम को। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों बीएसएफ के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया रजनीकांत मिश्रा को। ठीक है, यूपी उत्तर प्रदेश कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं, इनको जो है तो बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया, तो आप याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा कि किसे 2018 के लिए UN champions of the earth award प्राप्त किया है? तो ये दोस्तों अपने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को मिला है UN champions of the earth award. ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि अगला जो हमारा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 2018 में मालदीव राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता है? तो 2018 में मालदीव में राष्ट्रपति चुनाव जीते हैं इब्राहिम मोहम्मद सालिह। ठीक है, इब्राहिम मोहम्मद सालिह। फिर अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, किसे FIFA player of the year award 2018 जीता है? दोस्तों लूका मोड्रिच ने, ठीक है, लूका मोड्रिच ने बेस्ट फुटबॉल प्लेयर का अवार्ड अपने नाम किया है और उनके शानदार प्रदर्शन से दोस्तों क्रोएशिया जो पहली बार वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचा था। और फीफा वर्ल्ड कप दो अठारह कौन जीता था? फ्रांस ने जीता है क्रोएशिया को हराकर। ठीक है, तो दो अठारह का FIFA player of the year award किसको मिला है? क्रोएशिया के प्लेयर लूका मोड्रिच को, तो आप जरूर याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये फैक्ट। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन है, रुद्राली, दमन, दरमियान जैसी फ़िल्मों को निर्देशक करने वाले प्रसिद्ध फ़िल्म निर्माता का नाम क्या है? तो कल्पना लाजमी, ठीक है, कल्पना लाजमी है। ये प्रसिद्ध फिल्मकार कल्पना लाजमी का मुंबई में ये अभी तेईस दिसंबर, तेईस सितंबर को इनका निधन हो गया है। तो ये एक प्रसिद्ध जो है, कौन थे ये? फिल्मकार थे, इनका निधन हो गया, आप याद रखिएगा, ठीक है। आंध्रा बैंक के नए सीईओ कौन बन गए? तो आंध्रा बैंक के नए सीईओ बन गए हैं जे पैकिरिश्मी, ठीक है, जे पैकिरिश्मी बन गए हैं आंध्रा बैंक के नए सीईओ, ठीक है। और भारतीय इस्पात प्राधिकरण यानी सेल के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सेल के यानी भारतीय इस्पात प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है Anil Kumar Chaudhary, steel authority of India, ठीक है, सेल का फुल फॉर्म का steel authority of India limited नए अध्यक्ष बन गए हैं, चेयरमैन बन गए हैं अनिल कुमार चौधरी, ठीक है। तो ये थे हमारे फटाफट कुछ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चंस। I hope आपको ये वीडियो पसंद, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो का सलाह कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तों, साथ ही साथ कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।